गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम हमारा नया lesson 2.5 learn yoga from animals start कर रहे हैं। इस लेसन में हमें योगा के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी हुई है। योगा के जो अलग-अलग टाइप्स है वो भी हमें यहाँ पर बताए हैं और उसके साथ-साथ योगा से हमें क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं ये भी हमें इस लेसन में बताया है। Since the year 2015, the world has been celebrating June 21st as the International Yoga Day. आपको पता होगा कि 2015 से हमारा पूरा वर्ल्ड जो है 21 जून इस डेट को इंटरनेशनल योगा डे सेलिब्रेट करता है। As most of us will know, yoga is a culture of physical, mental and spiritual discipline perfected in ancient India. As most of us will know, यानी कि हम में से बहुत सारे लोगों को पता है, जैसे yoga is a culture of physical, mental and spiritual discipline. Yoga जो है वो पुराने एंशियंट इंडिया से, यानी बहुत सालों से योगा की जो प्रैक्टिस है वो चलती आ रही है और योगा को एक फिजिकल कल्चर, मेंटली और स्पिरिचुअली डिसिप्लिन ऐसे माना जाता है। Yoga is an ancient Indian discipline, is a composite practice involving the complete mind, body, soul complex that is a human being. Yoga एक एंशियंट इंडियन डिसिप्लिन माना जाता है, एक एंशियंट इंडियन प्रैक्टिस योगा को माना जाता है, जिसे एक कंपोजिट प्रैक्टिस भी कहते हैं, जिसमें माइंड, बॉडी और सोल इन सभी को, ह्यूमन बीइंग का माइंड, बॉडी और सोल इन सभी को कम्प्लीटली वो इन योगा में इन्वॉल्व रहते हैं। इन तीनों को कम्प्लीटली योगा का फ़ायदा होता है। Here let us focus on yoga as an integrated system of physical exercise. यहाँ पर हम योगा पे फोकस करने जा रहे हैं जो एक integrated system of physical exercise है। फिजिकली एक्सरसाइज करने की योगा एक इंटीग्रेटेड सिस्टम है, इस हिसाब से हम यहाँ पर योगा पे फोकस करने जा रहे हैं। That help us on attain concentration. Yoga करने की वजह से हम कंसंट्रेशन कर सकते हैं। Focus and also improve flexibility, balance and strength. Yoga के क्या-क्या फ़ायदे हमें होते हैं ये हमें यहाँ पर बताया है। जैसे योगा करने से हम हमारा कंसंट्रेशन बढ़ता है, फोकस बढ़ता है, हमारी फ्लेक्सिबिलिटी जो होती है बॉडी की उसे हम इम्प्रूव कर सकते हैं, अपने बॉडी को हम बैलेंस कर सकते हैं और उसके साथ-साथ हमारी स्ट्रेंथ जो है, हमारी मजबूती जो है वो भी स्ट्रांग होती है। From an ancient Indian discipline let us move to a very contemporary area of research. हमारा जो एंशियंट इंडियन डिसिप्लिन है, तब से लेके हम अब जो योगा के अलग अलग टाइप्स है, रिसर्च जो किए जा रहे हैं, उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन लेते हैं। Experts today are doing a wonderful job of drawing us into the world of biomimicry. Expert जो है योगा के, वो आज हमें बायोमिमिक्री के वर्ल्ड में लेकर जा रहे हैं और ये लेकर हमें इस बायोमिमिक्री के वर्ल्ड में लेकर जाना एक वंडरफुल ऐसा जॉब यानी बहुत अच्छा ऐसा काम वो कर रहे हैं। In simple terms, bio means life and mimicry is to emulate. अब यहाँ पर सिंपल वर्ड्स में हम कह सकते हैं कि bio means life, bio means हमारी लाइफ और मिमिक्री मीन्स इम्यूलेट। यहाँ पर हमें इम्यूलेट की मीनिंग दी है imitate. Basically biomimicry is the science of solving human problems with solutions already present in the natural world. अब बायोमिमिक्री एक ऐसा साइंस है जिसके यूज की वजह से, यानी इस बायोमिमिक्री की वजह से हम ह्यूमन के लाइफ में जो प्रॉब्लम्स होते हैं उन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन आसानी से हम फाइंड आउट कर सकते हैं, आसानी से हम उन सॉल्यूशंस को ढूंढ सकते हैं और वो जो सॉल्यूशंस है वो हमें नेचुरल वर्ल्ड में ही मिलेंगे। जो हमारा नेचुरल वर्ल्ड है, प्रेजेंट में जो हमारा नेचुरल वर्ल्ड है, उसी नेचुरल वर्ल्ड में ह्यूमन बींग्स को उनके प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस इस बायोमिमिक्री की वजह से मिलते हैं। From this point of view, yoga is also a form of biomimicry, where in typical asanas or poses we emulate mountains, trees, fish, cats and so many more animals. अब इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखेंगे तो yoga is also form of biomimicry. Yoga जो है, अब हमने देखा कि बायोमिमिक्री क्या है। बायोमिमिक्री साइंस का एक ऐसा ब्रांच है जिसके थ्रू हम नेचर में से अपने प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन ढूंढ सकते हैं। तो यहाँ पर योगा को भी बायोमिमिक्री कहा गया है क्योंकि योगा जो है उसका यूज करके, योगा में जो टिपिकल ऐसे आसन्स बताए हैं या फिर जो पोजेज यहाँ पर बताई हुई है, उन पोजेस को यूज़ करके, जैसे हम माउंटेन्स है, नेचर में हमारे माउंटेन्स होते हैं, नेचर में ट्रीज़ है, फिश है, कैट्स है और बाकी के भी बहुत सारे एनिमल्स है, तो इन सभी नेचुरल चीज़ों को यूज़ करके हम हमारे प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन योगा के थ्रू फाइंड आउट कर सकते हैं। इसीलिए यहाँ पर योगा को बायोमिमिक्री कहा गया है। This helps solve this helps solve our problems brought on by day to day living. अब ये जो अलग-अलग तरीके के नेचुरल चीज़ें हैं, माउंटेन्स, ट्रीज, फिश, कैट्स या बाकी के जो एनिमल्स हैं, इन सभी को यूज़ करके हम योगा कर सकते हैं। इन सभी के यूज़ करके हम योगा कर सकते हैं और इसकी वजह से हमारे डे टू डे लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आते हैं उन्हें भी हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। Such as stiffness and back pain, जैसे कि हमारे बॉडी में स्टीफनेस आता है या फिर बैक पेन्स वगैरह हमें होते हैं। And allows us to feel physically vibrant and mentally sharp. और इन सभी पोजीशंस को, इन सभी आसन्स को करने के बाद में हम अपने आप को फिजिकली वाइब्रेंट, फिजिकली भी स्ट्रांग बना सकते हैं और मेंटल जो है, हमारा माइंड जो होता है वो भी योगा करने की वजह से शार्प बनता है। Before we proceed further, here are a few basic precautions regarding yoga practice. आगे हमें योगा के बारे में जो इन्फॉर्मेशन हम ले रहे हैं तो उससे पहले हमें यहाँ पर कुछ प्रिकॉशंस, योगा करने से पहले कुछ बेसिक प्रिकॉशंस हमें यहाँ पर बताए गए हैं जिन्हें फॉलो करना हर एक योगा करने वाले के लिए ज़रूरी होता है। If you are a beginner, you should start practicing yoga either in the presence of a yoga teacher. अगर आप योगा स्टार्ट करने वाले यानी योगा करने वाले अगर आप नए पर्सन हैं, नए से आप योगा स्टार्ट कर रहे हैं, तो जब भी आप योगा करेंगे तो उस वक्त आपको आपके योगा टीचर के प्रेजेंस में ही योगा करना चाहिए। और join yoga classes so that you learn the basics and the dos and don'ts of yoga. या फिर अगर आप योगा टीचर के प्रेजेंस में योगा नहीं कर सकते तो आपको योगा क्लासेस ज्वाइन करने चाहिए ताकि आपको बेसिकली योगा किस तरीके से किया जाता है, योगा में कौन सी बातें करनी चाहिए और कौन सी बातें नहीं करनी चाहिए, इसका बेसिक नॉलेज आपको मिल सके। Asanas should be practised in a clean, airy and well lit room. जब आप आसन करेंगे, योगासन जब आप करेंगे तो उस वक्त जिस जगह पर आप योगासन कर रहे हैं वो जगह बिल्कुल क्लीन होनी चाहिए, फ्रेश एयर वहाँ पर आती रहनी चाहिए और उस जगह पे या उस रूम में जहाँ पर आप योगा कर रहे हैं वहाँ पर लाइट सफिशिएंट होना चाहिए। The floor should be level. जिस फ्लोर पे, जिस ज़मीन पर आप योगा कर रहे हैं वो पूरी तरीके से प्लेन होनी चाहिए। It is advisable to use a yoga mat. और जब आप योगा करते हैं तो उस वक्त आपको योगा के लिए जो मैट ज़रूरी लगते हैं वो मैट भी आपको यूज़ करने चाहिए। If it is not possible to practice indoors, you may practice on level ground outdoors. और अगर आपको योगा की प्रैक्टिस इंडोर, आपके घर के अंदर कहीं पर आपको योगा करने के लिए जगह नहीं है, तो आप आउटडोर ग्राउंड लेवल जहाँ पर होती है वहाँ पर भी आप योगा कर सकते हैं। The best time to practice is in the morning before breakfast और in the evening before dinner. अब सबसे अच्छा टाइम योगा के लिए हमें यहाँ पर बताया है, जैसे कि अगर आपको योगा करना है तो मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट से पहले आपको योगा करनी चाहिए, या फिर अगर आपको मॉर्निंग में टाइम नहीं है योगा करने के लिए तो इवनिंग में डिनर से पहले का टाइम भी योगा के लिए बहुत अच्छा है। Some of the poses described below must be learned from an instructor before you attempt to practice them on your own. अब यहाँ पर हमें योगास के कुछ आसन, कुछ पोजेज हमें यहाँ पर बताई है, उनको करने से पहले आपको, उनकी प्रैक्टिस करने से पहले आपको जो इंस्ट्रक्टर है यानी कि जो योगा टीचर वगैरह है तो उनसे आपको इंस्ट्रक्शंस लेकर ही ये सारे आसन्स करने हैं। इस लेसन का आगे का हिस्सा हम हमारे नेक्स्ट पीरियड में लेंगे। Thank you.